महिला मोटरसाइकिल अभियान के तहत देश के तीन जोन से शुरू हुई एकता बाइक रैली जयपुर पहुँची। जयपुर के आगरा रोड पर एक कॉलेज परिसर में उनका स्वागत किया गया। बाइक रैली में 200 अधिकारी, अधीनस्थ अधिकारी और अन्य रैंक की 120 महिला राइडर शामिल हैं, जो देश के 15 राज्यों को कवर करते हुए 10,000 किलोमीटर का सफर तय करते हुए महिला शक्ति और एकता का संदेश दे रही हैं। राजस्थान सीआरपीएफ के आईजी विक्रम सहगल ने बताया कि एकता एक्सपीडिशन के शुरुआत 3 अक्टूबर को शिलोंग, लाल चौक और कन्याकुमारी से हुई थी। वहीं रविवार को अल्बर्ट हॉल से ये रैली अजमेर के लिए रवाना हो रही है। अजमेर उदयपुर होते हुए गुजरात में सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा तक ये जाएगी। रैली को राज्यपाल कलराज मिश्र हरी झंडी दिखाएँगे।
आज का ये सुनहरा अवसर है हमारी केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की विमेन बाइक एक्सपीडिशन का हमने राजस्थान में स्वागत किया है। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल आज देश का ही नहीं बल्कि विश्व का सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल है और ये आज जो हमारी सौ वीरांगनाएँ यहाँ पर आपके सामने दस हज़ार किलोमीटर का सफ़र तय करती हुई देश के विभिन्न कोनों से तीन अक्टूबर को इन्होंने अपना सफ़र आरंभ किया था। इस एक्सपीडिशन का मुख्य जो उद्देश्य है वो देश में एकता का संदेश देना है, नारी शक्ति का प्रदर्शन करना है।
बाइक रैली हमारी श्रीनगर से चली थी तीन तारीख को और एलजी साहब ने हमारा फ्लैग ऑफ किया था और हम अभी पाँच स्टेट से और दो यूटी से होते हुए गुजरात में जाएँगे एकता नगर में और वहाँ पे सर अपने जो सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं उनको श्रद्धांजलि देंगे, क्योंकि ये आप जो आज इंडिया का जो नक्शा देख रहे हैं वो कहीं ना कहीं सरदार वल्लभ भाई पटेल की देन है। तो वे लौह पुरुष को हम अपने तहे दिल से उनको श्रद्धांजलि देते हैं और हमारी महिलाओं के सशक्तिकरण को और एकता।